जय हिंद। आज हमारी कक्षा दस सामाजिक विज्ञान यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय की दूसरी क्लास है, जिसमें आज हम लोग दो इंपॉर्टेंट हेडिंग नेपोलियन संहिता, जिसे आप समान नागरिक संहिता भी कहते हैं, और वियना संधि के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। आइए, सबसे पहले जब आप नेपोलियन संहिता पढ़ने जाते हैं तो आपको नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में जानना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप उसके बारे में जानेंगे नहीं तब तक आप नेपोलियन संहिता पढ़ के क्या करेंगे भैया, बताइएगा। ठीक है, तो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी, उसका कारण क्या था, ये सब चीज़ों के बारे में हमने विस्तारपूर्वक जाना था। आज हम लोग जानेंगे कि उस क्रांति के बाद क्या हुआ था। तो सत्रह सौ नवासी में जब फ्रांसीसी क्रांति हुई थी तो उसके बाद वहां पर बहुत सारे बदलाव हुए। वहां की जनता ने कहा कि भैया देखिए, अब हमारे ऊपर कोई निरंकुश राजा राज नहीं कर सकता है, अब हम लोग अपने नियम कानून खुद बनाएंगे और हम अपने समूह को बनाकर अपने शासन का संचालन खुद करेंगे। ऐसा वहां के लोगों ने निर्णय लिया। लेकिन धीरे-धीरे जब समय बीतता गया तो उसी में एक व्यक्ति आया जिसका नाम था नेपोलियन बोनापार्ट। याद रखिएगा, इसका जन्म हुआ था 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को। बाकी मृत्यु के बारे में अभी हम लोग आगे बात करने वाले हैं। तो हुआ क्या कि जैसे जैसे समय बीतता गया तो उसी में फ्रांस के सेनापति के रूप में उभर कर आया नेपोलियन बोनापार्ट, और बाद में ये फ्रांस को पुनः लोकतंत्र के रास्ते से हटाकर राजा के तंत्र में ले जाने लगा। याद रखिएगा, सत्रह सौ निन्यानवे में इसका पहला खेल शुरू होता है, जब ये फ्रांस का प्रथम काउंसल बन जाता है। अर्थात वहां पर तीन लोगों का एक ग्रुप बनाता है ये, उसमें सबसे हेड ये बन जाता है, बाकी दो लोग को और रख देता है और कहता है भैया कि आज से शासन का संचालन हमारे लोग के माध्यम से होगा। अर्थात बात को समझ रहे हैं आप कि जो फ्रांस राजतंत्र को हटाकर, निरंकुश राजतंत्र को हटाकर अपनी शासन सत्ता को लाना चाहता था, वहां पर ये व्यक्ति पुनः आ गया अपने शासन को स्थापित करने के लिए। याद रखिएगा आप लोग। तो फिर क्या कह रहा है यहाँ पे कि सत्रह सौ निन्यानवे में जब इसने प्रथम काउंसिल के रूप में फ्रांस को चलाना शुरू किया तो वहां से इसने अनेक युद्ध लड़े और फ्रांस को आगे बढ़ाते हुए फ्रांस की जनता के दिलों को जीत लिया। और पुनः अठारह सौ चार में, जी हाँ सही सुना आपने, मई अठारह सौ चार में, मैं बोल दे रहा हूं, मई अठारह सौ चार में यह फ्रांस का सम्राट बन के बैठ गया।
याद रखिएगा, जो फ्रांस राजा को भगा चुका था उस फ्रांस का ये पुनः राजा बन गया और वहां से इसने लोकतंत्र को फिर से समाप्त कर दिया, लोकतंत्र को फिर से समाप्त कर दिया। लेकिन बात ये उठी कि भैया अगर आपने लोकतंत्र समाप्त किया है तो फिर तो आपको जनता के विद्रोह का सामना करना पड़ेगा ना। तो ये दिमागदार आदमी था, उससे बचने के लिए उसने एक नई परिभाषा दी, कानून की नई किताब लिखी, जिसे कहा जाता है समान नागरिक संहिता। चूंकि नेपोलियन ने बनाई थी इसीलिए इसे नेपोलियन संहिता भी कहते हैं या नागरिक संहिता भी केवल कहा जाता है। ये आई कब थी? 1804 में, उसके सम्राट बनने के बाद। ठीक है ना, समझा आपने इतनी मेरी बात को? याद रखिएगा, मेरी बात अगर इतनी समझ में आ गई हो तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है ना, याद रखिएगा। देखिए कहानी धीरे धीरे आगे बढ़ती जाएगी और हम लोग कंप्लीट कर लेंगे इसको। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आप लोग चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अभी आपको पूरा का पूरा दिख रहा है, स्क्रीनशॉट अभी ले सकते हैं और कॉपी में इसको आप लिख लीजिएगा, क्योंकि ये दोनों चीजें काफी इंपॉर्टेंट हैं, आपके बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछी गई हैं। ठीक है भैया, याद रखिएगा। तो अब देखिए क्या हुआ यहाँ पे कि 1799 से इसकी कहानी शुरू होती है और 1804 में फ्रांस ये लोकतंत्र को समाप्त करके फिर से वहां का सम्राट बन जाता है। लेकिन वहां पर प्रशासनिक क्षेत्र में क्रांतिकारी सिद्धांतों का समावेश करते हुए अपनी एक संहिता जारी करता है, जिसे समान नागरिक संहिता कहा गया था। ठीक है ना, याद रखिएगा। उसके बाद कहानी क्या शुरू होती है, अब जब ये फ्रांस का सम्राट बन के बैठ गया तो सीधी सी बात है कि अब फ्रांस पर यह राज करेगा। ध्यान दीजिएगा। तो फ्रांस के लोगों को इसने अपने विश्वास में कैसे लिया, जरा अब इस नेपोलियन की समान नागरिक संहिता को पढ़िए, क्या लिखा हुआ है इसमें। सबसे पहली चीज, जब इसने समान नागरिक संहिता दी तो उसमें सबसे पहला पॉइंट क्या किया कि प्रशासनिक क्षेत्र में क्रांतिकारी सिद्धांत का समावेश किया, अर्थात लड़ाई झगड़े में इसने ज्यादा विश्वास किया, हम लोग कहीं पर भी क्रांति करेंगे और उस विजय को, उस क्षेत्र को विजय करके अपने में मिला लेंगे। यही महत्वाकांक्षा नेपोलियन की बर्बादी का आगे चलकर कारण भी बनी, अभी मैं बात कर रहा हूं आपसे, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। तो पहला पॉइंट समान नागरिक संहिता का आपको यह लिखना होगा कि प्रशासनिक क्षेत्र में क्रांतिकारी सिद्धांत का समावेश, याद रखिएगा। उसके बाद जन्म आधारित विशेषाधिकार की समाप्ति कर दी। जैसा कि वो फ्रांस में निरंकुश राजतंत्र चल रहा था, जो बुर्बो राजाओं का अधिकार था, वहां पे क्या था, लुई तेरहवां, लुई चौदहवां, लुई पंद्रहवां, लुई सोलहवां, मतलब उनका खानदान ही बनता जा रहा था। उन्होंने उसे राजत्व का दैवीय सिद्धांत कहा था कि भैया भगवान ने कहा है कि तुम ही लोग राजा बनने के लिए बने हो। तो नेपोलियन ने देखिए उसको समाप्त कर दिया। इस हिसाब से उसने जनता का दिल जीत लिया। क्यों? क्योंकि नेपोलियन ने कहा देखिए भैया, आज मेरे अंदर क्षमता है, मैं राजा हूं, कल फ्रांस में किसी अन्य व्यक्ति के अंदर क्षमता आएगी, वह राजा बनेगा। ऐसा नहीं है कि मेरा बाट, मेरा बेटा राजा बनेगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसलिए उसने जन्म आधारित विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया, और अपने ही लिए नहीं, बाकी जो उसके सैनिक थे, जो उसके मंत्री थे, जो अधिकारीगण थे, उनके भी जन्म आधारित विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया। ऐसा नहीं था कि मंत्री का बेटा मंत्री ही बनेगा, अधिकारी का बेटा अधिकारी बनेगा, ना। उसने कहा जो योग्य होगा वही बनेगा, ठीक है ना। इस प्रकार से उसने फ्रांस की जनता के दिलों को जीत लिया। फिर उसके बाद कानून के समक्ष उसने समानता कर दी। जैसा कि हमने फ्रांस की क्रांति के कारण में पढ़ा था कि पादरी वर्ग और सामंत वर्ग को ज्यादा विशेषाधिकार प्राप्त थे, लेकिन कुलीन वर्ग जो था, मतलब आपका मध्यम वर्ग जो था, मध्यम वर्ग, बुर्जुआ वर्ग जिसे कहते हैं आप, और भूमिहीन जो कृषक था, उसे वो अधिकार प्राप्त ही नहीं थे, याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, इसने कहा भैया कानून के समक्ष सब समान है, राजा हो, मंत्री हो, कुछ भी हो, सबके सब समान है। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है ना। ये उसकी कहानी थी। तीसरा पॉइंट इसने क्या कहा, सामंती प्रथा को समाप्त कर दिया। सामंती प्रथा फ्रांस की क्रांति का एक बड़ा कारण थी, हमने देखा था, याद रखिएगा, क्योंकि सामंत लोग अपने कर्तव्य को पूरा नहीं करते थे, ध्यान दीजिएगा आप लोग इस बात को। परंतु यहाँ पर क्या हुआ, इसने सामंती प्रथा को ही समाप्त कर दिया कि ना भैया किसी को जमीन जायदाद देने की झंझट रहेगी, ना वो लोगों से कर वसूलने के लिए चक्कर में आगे बढ़ेंगे, लोगों को परेशान करेंगे, सब कुछ खत्म कर दिया उसने। सबसे बढ़िया काम उसने क्या किया कि जो किसानों से भूराजस्व और जागीरदारी शुल्क वसूला जा रहा था ना, उसे उसने समाप्त कर दिया। तो देखिए सीधी सी बात है भैया, भूमिहीन कृषक आपका परेशान क्यों था बताइए? भूमिहीन कृषक परेशान इसीलिए था ना कि उसका लगभग 80% कर देने में चला जा रहा था, तो इसने उसको समाप्त कर दिया। देखिए वहां की जनता खुश हो गई कि नहीं हो गई, याद रखिएगा। कानून के समक्ष समानता कर दिया। क्रांति किसने करी थी? मध्यम वर्ग ने ही क्रांति करी थी ना, याद रखिएगा मेरी बात को। किसने क्रांति की थी भैया? मध्यम वर्ग ने ही क्रांति की थी ना। अब मध्यम वर्ग भी खुश हो गया, क्यों? क्योंकि कानून के समक्ष समानता मिल गई। क्या राजा, क्या मंत्री, क्या अधिकारी, क्या नौकर, क्या एक सामान्य व्यक्ति, सबको कानून के समक्ष समानता दे दी गई। मध्यम वर्ग भी खुश हो गया। उसके बाद संपत्ति का अधिकार सुरक्षित रखा गया, मतलब भैया जिसकी जो संपत्ति है उसके पास रहेगी। ऐसा नहीं है कि संपत्ति के अधिकार को छीन लिया गया और सारी संपत्ति राजा की होगी, ना ना। उसने कहा भैया जिसकी जो संपत्ति रहेगी आपकी, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट पॉइंट इसने जोड़ा कि माप तौल की नई प्रणाली की शुरुआत करी इसने। हमने देखा था ना, फ्रांस में माप तौल के कोई निश्चित मापदंड नहीं थे, कहीं पर कुछ था कहीं पर कुछ था, कर बहुत ज्यादा थे, इसलिए दाम कहीं ज्यादा हो जाता कहीं कम हो जाता था। लेकिन उसने क्या की, माप तौल की नई प्रणाली शुरू करी। और फ्रांस में उस समय तक कोई प्रचलित मुद्रा नहीं थी जब निरंकुश राजा शासन करते थे तो, परंतु इसने नई मुद्रा का प्रारंभ भी किया, तो फ्रांस के व्यापार में भी सुधार किया इसने। तो ध्यान दीजिएगा कि राजा तो बना बेचारा, लेकिन फ्रांस की जनता को खुश कर दिया उसने, जिससे फ्रांस की जनता अब उसके खिलाफ क्रांति नहीं करेगी। समझ रहे हैं कि नहीं आप? याद रखिएगा इस बात को। तो ये कहानी थी नेपोलियन संहिता की। आप इस पॉइंट को नोट करिएगा और उतार लीजिएगा। तो कैसे देंगे आप नेपोलियन संहिता?
क्या लिखेंगे आप कि 1804 में फ्रांस का सम्राट बनने के बाद नेपोलियन ने फ्रांस में लोकतंत्र को समाप्त कर दिया और एक नागरिक संहिता जारी की, जिसे समान नागरिक संहिता या नेपोलियन संहिता भी कहा जाता है। ठीक है ना। इसके प्रमुख बिंदु निम्न प्रकार हैं और ये पॉइंट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको लिख लीजिएगा। बोलिए, क्लियर समझ में आ गया कि नहीं? इतना समझ में आ गया तो आगे बढ़े हम लोग। चलिए उसकी कहानी आगे बढ़ती है। अब सत्ता में आया 1799 में, 1804 में सम्राट बना, 1814 तक वो सम्राट रहा वहां का, 1814 तक। लेकिन जानते हैं इसके अंदर काफी सारी महत्वाकांक्षाएं थी, अर्थात ये पूरे विश्व पर राज करना चाहता था, जैसे सिकंदर था। याद रखिएगा, इसने भी सोचा भैया कि मैं पूरे यूरोप पर तो कम से कम राज कर ही लूं, पूरे यूरोप पर राज करने का सपना देखने लगा ये। अब हुआ क्या, पूरे यूरोप पर राज करने के लिए बेचारा स्पेन को कब्जा करने लगा, प्रसा को कब्जा करने लगा, ऑस्ट्रिया से दुश्मनी हो ही गई थी उसको कब्जा करने लगा, इंग्लैंड को परेशान करने लगा, यहाँ तक कि रूस पर भी चढ़ाई कर दिया था। याद रखिएगा, जब रूस पर उसने चढ़ाई करी ना तो रूस के प्रदेश ठंडे थे, वहां पर इसको भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, याद रखिएगा। फिर वहां से जब ये भाग के आया तो इन लोगों ने एक ग्रुप बना लिया जिसे इन्होंने नाम दिया मित्र राष्ट्र। भैया कई लोग मित्र बन गए तो सीधा सा नाम है उसका नाम मित्र राष्ट्र पड़ गया। तो ये लोग मित्र बन गए और जब मित्र बन गए तो इन लोगों ने मिलकर नेपोलियन को हराने की सोची, सत्ता से हटाने की सोची। क्यों? क्योंकि नेपोलियन एक क्रांतिकारी विचारों वाला था और ये लोग रूढ़िवादी विचारों वाले थे। रूढ़िवादी मतलब वही राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा, उस विचारों वाले थे, याद रखिएगा। लेकिन नेपोलियन क्रांतिकारी विचारों वाला था। इन लोगों ने सोचा कि अगर नेपोलियन ज़्यादा दिन तक चलता रहा तो हमारे देश में भी ऐसी क्रांति होगी और हमारे देश की जनता भी ऐसा मांग करेगी। इसीलिए इन सब लोगों ने मिलकर नेपोलियन को हराने की सोची और अंततः 1815, 18 जून वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को इन मित्र राष्ट्रों ने हरा दिया। ठीक है ना। कब हराया? नेपोलियन की वाटरलू के युद्ध में पराजय कब हुई? ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, आपसे कई बार पेपर में पूछा जाएगा, ये बात को ध्यान में रखिएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, कई बार आपसे पेपर में पूछी जाएगी, ध्यान दीजिएगा आप लोग इस बात को। उसके बाद इन लोगों ने इसको हराया और यहां से ले जाकर सेंट हेलेना द्वीप पर, कहां पर भैया? सेंट हेलेना द्वीप पर, जो कि था अटलांटिक महासागर में। कहां पर था भैया? अटलांटिक महासागर में था। वहां पर ले जाकर इसको कैद कर दिया। और ये वहां कैद कब तक रहा भैया? 5 मई 1821 तक। कब तक कैद रहा? 5 मई 1821 तक कैद रहा। वहीं पर इसकी पेट के कैंसर से मृत्यु हो गई। ऐसा कहा जाता है कि इसको अंग्रेजों ने ही जहर देकर मार दिया था। ठीक है ना, याद रखिएगा आप लोग। तो कहा जाता है भैया, प्रमाणित है कि नहीं ऐसा हम नहीं कह सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो ये हो गई टोटल इसकी कहानी। 1804 से 1814 तक हुआ।
वहां से एक बार हराया गया, भाग गया बेचारा। भागने के बाद फिर 1815 में आया था, फिर 1815 में आया और 1815 में आने के बाद फिर से जैसे ही राज करना शुरू किया, सभी सेनाओं ने मिलकर उसे फिर से 18 जून 1815 को वाटरलू के युद्ध में हरा दिया और उसके बाद कहा अब इसको कैद करना ठीक है, ना ही पता चला फिर आएगा राजा बनने के लिए, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन लोगों ने यहाँ से नेपोलियन को हराया और उसे जेल में बंद कर दिया, जहां पर 5 मई 1821 को उसकी मृत्यु हो गई। समझ में आया थे ना आपको? तो ये नेपोलियन की कहानी हो गई। अब देखिए तीनों कहानियां एक दूसरे से कनेक्ट हैं, इसीलिए मैं तीनों को लेकर आया हूं। देखिए इन दोनों को मैंने एक साथ कर दिया ना। इसमें आपको समान नागरिक संहिता कैसे हुई, जब वो सम्राट बना उसने वहां के लोकतंत्र को समाप्त किया और अपनी एक नागरिक संहिता प्रस्तुत की, जिसके अनुसार वहां के प्रत्येक नागरिक को अपने काम करने थे, कर्तव्य निभाने थे, इनको मानना जरूरी था, क्योंकि एक प्रकार से वो राजा बन चुका था, ठीक है ना, याद रखिएगा। उसके बाद जब नेपोलियन को हराकर कैद कर दिया जाता है, तब ऑस्ट्रिया का चांसलर, ध्यान दीजिएगा, ऑस्ट्रिया का चांसलर जिसका नाम था मैटरनिख, यहाँ पे देखिएगा, जिसका नाम था मैटरनिख, क्या नाम था भैया? मैटरनिख। मैं एक बार यहाँ पे नाम फिर से लिख देता हूं, देखिएगा, मैटरनिख, ठीक है ना। इसने, इसने ऑस्ट्रिया के स्थान वियना, कहां पर भैया? वियना में मित्र राष्ट्रों के प्रतिनिधियों को बुलाया। ये जो मित्र राष्ट्र थे, ये लोग, इन लोगों ने मिलकर हराया था नेपोलियन को, इन लोगों के प्रतिनिधियों को बुलाया कि भैया आओ अब यूरोप पर चर्चा की जाए। क्यों? क्योंकि जब तक नेपोलियनवा था तब तक तो कह रहा था हम पूरा यूरोप ही कब्जा कर लेंगे, अब तो उसको मार दिए हम लोग, खत्म कर दिए हैं, जेल में बंद कर दिए हैं, अब आओ हम लोग चर्चा करते हैं कि अब यूरोप को चलाना कैसे है, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो इसके लिए उसने वियना कांग्रेस का आयोजन किया। जैसे हमारे यहाँ कांग्रेस पार्टी है ना भैया, कांग्रेस पार्टी नहीं होती है, जहाँ पे बहुत सारे लोग बैठ के बैठक करते हैं ना समूह में, उसको कांग्रेस ही कहा जाता है। तो हमारे यहाँ जो कांग्रेस थी वो लोगों के समूह से मिलकर पहले बनी थी, आज उसी को पार्टी बोल दिया गया है, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो अभी भी हमारा अमेरिकी कांग्रेस है, अमेरिकी संसद जो बैठती है वहां पे अमेरिकी कांग्रेस नाम दिया जाता है उसको, कि जहाँ पे लोगों का समूह बैठ के बातचीत करता है, प्रतिनिधियों का समूह बैठ के बातचीत करता है, उसको कांग्रेस कहा जाता है। तो वही कहानी यहाँ पे उसने वियना कांग्रेस का आयोजन किया। किसका आयोजन किया उसने? वियना कांग्रेस का आयोजन किया, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को आप। किसने आयोजन किया? ऑस्ट्रियन चांसलर मैटरनिख ने। किस लिए किया? यूरोप के भविष्य पर चर्चा करने के लिए। काहे चर्चा करने की जरूरत पड़ी? क्योंकि नेपोलियन का जो उद्देश्य था पूरे यूरोप पर कब्जा करना था। शायद अगर नेपोलियन फ्रांस तक सीमित रहता तो फ्रांस पर वो लंबे समय तक राज कर सकता था, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि नेपोलियन की महत्वाकांक्षा ने ही नेपोलियन को बर्बाद कर दिया। अगर वो बाकी देशों के पीछे न भागा होता तो क्या ये लोग मिलकर उसके पीछे आते? नहीं आते। भैया तुम अपना राज करते रहते नियम कानून लगा के, लेकिन क्या जरूरत थी। बात वही है भैया कि जब आदमी को बर्बाद होना होता है तो वो क्या करता है पता नहीं चलता है। चलिए, तो यहाँ से कहानी आगे शुरू होती है। जब नेपोलियन को जेल में बंद कर दिया गया, इन लोगों ने वियना कांग्रेस का आयोजन किया। कब किया भैया? 1815 में ही। अर्थात वियना संधि कब हुई थी? 1815 में ही। इसका नाम वियना संधि क्यों पड़ा है बताएंगे क्या आप लोग? वियना संधि क्यों पड़ा है इसका नाम बोलिए। वियना संधि इसीलिए पड़ा है क्योंकि ऑस्ट्रिया के वियना में हुई थी। याद रखिएगा, कहां पे हुई थी भैया? ऑस्ट्रिया के वियना में ही हुई थी, ठीक है ना, इसलिए इसका नाम वियना संधि पड़ा हुआ है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब क्या हुआ यहां से, क्या क्या बातचीत हुई इस संधि में, क्या क्या बातें रखी गई, अब हमें इसको देखना है। तो चलिए आगे देखते हैं। वियना संधि जब लागू होने को हुई, चर्चा हुई कि भैया अब क्या करना चाहिए, तो इन लोगों को सबसे पहला डर था कि भैया फ्रांस में कौनो नेपोलियन जैसा फिर न पैदा हो जाए, पैदा हो गया तो फिर झंझट होगी। तो सबसे पहला कहे चल पहले हुआ जो निरंकुश राजतंत्र था ना बहाल करो उसको, जो निरंकुश राजतंत्र था ना बहाल करो उसको। तो निरंकुश राजतंत्र किस वंश का था? बुर्बो राजवंश। कौन से राजवंश का था भैया? बुर्बो राजवंश का था ना वो। लुई सोलहवां किसका शासक था? बुर्बो राजवंश का ही तो था ना, याद रखिएगा। तो उन्होंने कहा कि वहां पर बुर्बो शासकों को फिर से बहाल कर दो, अर्थात जो नेपोलियन राजा बना था ना, खत्म अब मामला उसका, इनको राजा फिर बना दो, इनको राजा फिर बना दो, नेपोलियन संहिता खत्म कर दो अब, नेपोलियन संहिता खत्म कर दो अब, खत्म कर दो भैया, खेल खत्म इनका। चलो, नेपोलियन के द्वारा विजित प्रदेश, उन सभी राज्यों को वापस कर दो जहां जहां से उसने जीता था। दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा, मतलब नेपोलियन क्या था भैया, उसकी महत्वाकांक्षा थी ना कि मैं पूरे यूरोप पर राज करूंगा, तो इसके लिए उसने बहुत ज्यादा जगह पे आक्रमण किया था, सबको हरा दिया था, प्रसा को भी हरा दिया था उसने, ऑस्ट्रिया को भी हरा दिया था, स्पेन को भी हरा दिया था, याद रखिएगा आप लोग। रूस को भी बेचारा हरा के ही आया था, लेकिन बस वही सब मिल गए, मारपीट के बराबर कर दिए इसको, ठीक है ना, याद रखिए। जैसे आप अकेले एकदम तगड़े आदमी हो, जाइए अकेले अकेले चार पांच लोग को पीट के आ जाइए, फिर उसके बाद चारों पांचों आके आपको कूटे, बस वही कहानी इसकी थी, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। तो नेपोलियन ने जितने प्रदेशों को विजित किया था ना, उन्हें सबको वापस कर दिया गया, लो भैया जो जीता था उसने ले जाओ तुम, ठीक है ना, ध्यान देना। उसके बाद क्या कहा गया, भविष्य में फ्रांस का विस्तार न हो, भविष्य में फ्रांस का विस्तार ना हो, ना ही भैया पता चला कौन फिर नेपोलियन जैसा पैदा हो गया, फिर कहेगा आएगा फिर मैं पूरे यूरोप पे राज करूंगा। भविष्य में फ्रांस का विस्तार ना हो, इसलिए उसकी सीमाओं पर तैनाती बढ़ा दी गई। तैनाती बढ़ाने का मतलब एक एक देश को उसकी सीमाओं पर स्थापित कर दिया गया। जैसे देखिएगा ध्यान से, फ्रांस के विस्तार को रोकने के लिए इसकी सीमा पर एक नई श्रृंखला स्थापित करी गई, जैसे पश्चिमी सीमा प्रसा के अंडर में दे दी गई, उत्तरी सीमा ऑस्ट्रिया के अंडर में दे दी गई, फ्रांस के उत्तर में नीदरलैंड नामक एक देश की स्थापना कर दी गई जिसमें बेल्जियम भी शामिल था। क्या शामिल था भैया? बेल्जियम भी शामिल था, ठीक है ना, याद रखिएगा। उसके बाद अगला पॉइंट क्या कहा वियना संधि में, इसको नोट करेंगे आप लोग, पूरा टोटली ऐसे पेपर में लिखना होगा आपको, याद करिएगा, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, इसलिए मैं पहले लिख के लाता हूँ कि लिखने में टाइम बर्बाद ना हो, आप लोग आराम से बैठ के लिखते जाइए, एक बार मेरी बातों को सुनिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, बाद में लिख लीजिए, ठीक है ना। फिर क्या कर रहा है, नेपोलियन के उनतालीस राज्यों के जर्मन महासंघ को बरकरार रखा गया। मतलब नेपोलियन ने जब राज्यों को विजित करना प्रारंभ किया था तो जीत जीत कर जीत जीत कर सबको एक महासंघ बना दिया था और उसका नाम क्या रखा था, जर्मन महासंघ। और जब वो मर गया ना तो भैया इन लोगों ने बातचीत करी, का भैया का किया जाए, वो जर्मन महासंघ को समाप्त किया जाए कि रखा जाए। तो इन लोगों ने कहा नहीं भैया रहने दो, उससे हमारा फायदा ही होगा। क्यों? क्योंकि जब ये लोग एक संघ में रहेंगे तो हमें शासन संचालन करना आसान होगा। इसीलिए उन्होंने कहा कि भैया इसको बरकरार रखो, खत्म मत करो, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद पूर्व में पोलैंड का हिस्सा रूस को दे दिया गया। मतलब पोलैंड एक देश था, ठीक है ना, उसका कुछ हिस्सा किसको दे दिया गया, रूस को दे दिया गया। किसको दे दिया गया भैया, रूस को दे दिया गया, क्योंकि रूस भी इसमें शामिल था ना, तो भैया कुछ तो मलाई मिलनी चाहिए, हम शामिल हुए हैं तो फायदा नहीं मिलेगा तो क्यों शामिल होंगे, हैं, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, रूढ़िवादी सत्ता को फिर से बहाल करने की कसम खाई गई। भैया रूढ़िवादी, रूढ़िवादी मतलब जो पुराने तंत्र में विश्वास करते हो, नए चीजों को आने से रोकते हो। जैसे देखिए यहाँ पे इसने बहुत सारी नई चीजों को लाने का प्रयास किया कि नहीं किया। इन लोगों ने क्या किया, ये प्रथा फिर से चालू कर दी, संपत्ति का अधिकार समाप्त कर दिया, फिर से सामंती प्रथा चालू कर दी, कानून के समक्ष समानता को फिर खत्म कर दिया, माप तौल की नई प्रणाली जो नई मुद्रा का आरंभ था, ये सब स्पॉइल कर दिया इन्होंने, खत्म कर दिया। मतलब फिर से टोटली इनका वही था, रूढ़िवादी परंपरा फिर से जारी कर दी जाए जिसमें राजा ही सब कुछ हो, ठीक है ना, ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। तो ये थी आपकी टोटली वियना संधि, ठीक है ना। तो चलते चलते मैं एक बार मोटे तौर पे इनका फिर से अध्ययन करा देता हूं आपको। नेपोलियन बोनापार्ट, जन्म हुई 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को, मृत्यु हुई 5 मई 1821 को। कहां पर मृत्यु हुई? सेंट हेलेना द्वीप पर, अटलांटिक महासागर में जो स्थित था। कैसे बंद हुआ वो? 1815 में, 18 जून 1815 को वाटरलू के युद्ध में मित्र राष्ट्रों ने, जैसे प्रसा, रूस, ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड, इंग्लैंड को ब्रिटेन भी कहा जाता था, ठीक है ना, इन लोगों ने मिलकर इसे हराया।
अंग्रेज भी कह सकते हैं इनको, अंग्रेज भी कह सकते हैं, इन लोगों ने मिलकर इसको हराया। याद रखिएगा आप लोग, हराने के बाद उसे इस जेल में बंद कर दिया। बाद में ऐसा कहा जाता है कि जहर देकर मार दिया गया, कुछ लोग कहते हैं पेट के कैंसर से मर गया। कैसे मरा भैया हम जानते नहीं, हम होते तो बताते जरूर आपको, याद रखिएगा, ठीक है। बाकी सम्राट कब से कब तक रहा ये, 1804 से 1814 तक, ठीक है ना। उस समय उसको हराया गया, भाग गया वहां से, लेकिन फिर 1815 में लौट के आया, मैं जा रहा हूं लेकिन लौट के जरूर आऊंगा, और लौट के आऊंगा तो पहले से भी ज्यादा खतरनाक होऊंगा। ऐसा पिक्चर का डायलॉग तो आप लोग सुने ही होंगे। तो जब आया फिर से बेचारा 1815 में ना, तो मित्र राष्ट्र भी तैनात बैठे थे, कहे इसको पीट के अब की भगाओ, बहुत जोश में आया है, अब की उसको पीट के बेचारे के लिए बंद कर दिए। ध्यान दीजिएगा, नेपोलियन जब सम्राट बना था तो वहां के लोकतंत्र को फिर से उसने समाप्त कर दिया, जो फ्रांस की जनता ने सपना देखा था कि अब हम लोग करेंगे, उसको समाप्त किया। लेकिन फ्रांस की जनता के दिलों को जीतने के लिए उसने कुछ नियम कानून बनाए, जिसे नेपोलियन की समान नागरिक संहिता भी कहते हैं या नेपोलियन संहिता भी कहते हैं। याद रखिएगा, ये कब जारी हुई थी, 1804 में जारी हुई थी। इसके पॉइंट कुछ इस प्रकार थे। नॉर्मली अगर दो चार भी आप याद रखते हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सारे याद रखेंगे तो ज्यादा फायदा रहेगा। दो चार कैसे याद रखिएगा, भू राजस्व और जागीरदारी शुल्क को समाप्त कर दिया गया, सामंती प्रथा को समाप्त कर दिया गया, जन्म से प्राप्त विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया गया, कानून के समक्ष समानता को स्थापित किया गया, संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित रखा गया, ठीक है ना। याद रखिएगा आप लोग, ये कहानी कर देंगे आप, हो जाएगा ना, ध्यान दीजिएगा। और इसमें आप लोग चार पांच पॉइंट इसमें भी याद कर लीजिए। कैसे, बुर्बो शासकों की बहाली कर दी गई, फ्रांस के विजित प्रदेशों को वापस कर दिया गया, फ्रांस के विस्तार को रोकने के लिए उसकी सीमाओं पर नई श्रृंखला स्थापित करी गई, जैसे पश्चिमी सीमा प्रसा को दे दी गई, उत्तरी सीमा ऑस्ट्रिया को दे दी गई, फ्रांस के उत्तर में नीदरलैंड देश की स्थापना करी गई जिसमें बेल्जियम भी शामिल था। नेपोलियन ने जो उनतालीस राज्यों का जर्मन महासंघ बनाया था उसको बरकरार रखा गया। पूर्व में पोलैंड का हिस्सा किसको दे दिया गया, रूस को दे दिया गया। रूढ़िवादी सत्ता को क्या कर दिया गया, फिर से बहाल कर दिया गया। मतलब जो नेपोलियन ने क्रांतिकारी सोच पैदा करी थी ना लोगों के भीतर, इन लोगों ने कहा ना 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 भैया हमारे लिए खतरनाक है। क्यों? क्योंकि हमारा लड़का कैसे राजा बनेगा अगर क्रांतिकारी सत्ता रहेगी तो। बोलिए तो, जन्म से प्राप्त विशेषाधिकार समाप्त किया था ना नेपोलियन ने, अगर वो चीज रहती तो कैसे इनका लड़का राजा बनता, कैसे मंत्री का लड़का मंत्री बनता। इसलिए उन्होंने कहा भैया सब समाप्त करो, हमारा लड़का ही राजा बनेगा, ठीक है ना। चलिए भैया, तो एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा आज की क्लास कैसी लगी है, और हम लोग पुनः कल एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। हमारे दो टॉपिक इसमें मेन बच रहे हैं अब, किसका, इटली का एकीकरण और जर्मनी का एकीकरण, ठीक है भैया। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, टाटा, गुड बाय, सत श्री अकाल। पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, हंसते रहिए, हंसाते रहिए। कोशिश यही करिए कि आपकी वजह से कभी किसी को कोई दिक्कत ना हो। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मस्त रहिए, बोर्ड परीक्षा की तैयारी करते रहिए। Good bye.